नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and good morning guys. Guys आप सबका YouTube channel Creative Study AK में welcome है। सो, हम स्टार्ट कर रहे हैं गाइस सॉल्यूशन चैप्टर। जो लास्ट वीडियो में हमने टॉपिक किया था वो था ideal solution, non ideal solution के बारे में हमने डिस्कस कर लिया था, उनके बीच डिस्टिंग्विश हमने कर लिया था कि आइडल सॉल्यूशन कौन से होते हैं और नॉन आइडल सॉल्यूशन कौन से होते हैं। ओके, अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो चैनल में जाके प्लेलिस्ट में वो वीडियो ज़रूर देखें। ओके, और सेकंड थिंग गाइस, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियोस को अगर वीडियोस अच्छी लगे तो लाइक करें। आज जो हम टॉपिक करने वाले हैं गाइस वो है vapour pressure curve for ideal solution. Ideal solution क्या होते हैं? जो राउल्ट्स लॉ को फॉलो करते हैं, ओबे करते हैं, ठीक है। आज हम उनका कर्व पढ़ेंगे, Vapour Pressure Curve. ओके, अब देखो इनिशियली अगर मेरे पास क्या है, एक आइडल सॉल्यूशन है, बाइनरी सॉल्यूशन। बाइनरी मतलब दो चीज़ें हैं, एक सॉल्यूट है एक सॉल्वेंट है। तो मैंने ले लिया एक ए है और एक बी है। कोई भी आइडल बाइनरी सॉल्यूशन है वोलेटाइल लिक्विड के केस में, किसके केस में? वोलेटाइल लिक्विड है ए और बी। वोलेटाइल लिक्विड कौन से होते हैं? वोलेटाइल लिक्विड वो होते हैं जो क्या करते, वोलेटाइल कौन से होते हैं ये लास्ट वीडियोस में मैंने बताया था। वोलेटाइल जो इवेपोरेट हो जाते हैं, जो इवेपोरेट हो जाते हैं। उसके बाद देखो गाइस, राउल्ट्स लॉ अगर मैं बात करूँ, राउल्ट्स लॉ के बारे में हमारे पास जो आया था P A equal to P naught A X A, है ना। जो मेरा Vapour Pressure था, पार्शियल Vapour Pressure किसके इक्वल होता है? Product of vapour pressure in pure state into में मोल फ्रैक्शन, ठीक है। ये बात कर रही हूँ मैं ए कंपोनेंट की। सेकंड कंपोनेंट मेरे पास बी है, तो उसका जो पार्शियल प्रेशर होगा वो किसके इक्वल होगा? P naught B into X B, ठीक है। पी नॉट बी क्या है? Vapour pressure in pure state, और एक्स बी क्या है मेरे पास? मोल फ्रैक्शन ऑफ बी, ठीक है। ये हमारे पास थे राउल्ट्स लॉ। उसके बाद देखो Vapour Pressure जो है वो लीनियर फंक्शन है मोल फ्रैक्शन का, यानी जो Vapour Pressure है, पार्शियल Vapour Pressure है, वो क्या है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है दोनों एक दूसरे के। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो उसमें क्या होगा, एक लीनियर फंक्शन है, यानी एक इंक्रीज होगा तो दूसरा इंक्रीज होगा, ठीक है। उसके बाद देखो अगर एक्स ए कोई भी लिक्विड है, अगर मेरा एक्स ए मोल फ्रैक्शन जो है एक्स ए की वो वन के इक्वल है, यानी एक्स ए जो है mole fraction of A one के इक्वल है, तो मेरा जो लिक्विड है वो क्या होगा, ए प्योर है।
प्योर लिक्विड कौन सा होगा, ए। अगर मोल फ्रैक्शन ए की वन है तो लिक्विड क्या है, प्योर फॉर्म में प्रेजेंट है। ठीक है, तो यही चीज मैं राउल्ट्स लॉ में लगाऊं, P A equal to P naught A into one, यानी एक्स ए की जगह मैंने क्या किया, वन कर दिया, यानी जो पार्शियल प्रेशर है ए का वो किसके इक्वल हो जाएगा, प्योर जो प्रेशर है उसके इक्वल हो जाएगा। ठीक है, सेम केस अगर मेरा एक्स बी, अगर मेरा एक्स ए क्या है, जीरो है, एक्स ए क्या हो जाए, जीरो हो जाए। अगर एक्स ए जीरो हो गया तो मैं क्या करूंगी, P A P naught A into zero, यानी जीरो के इक्वल हो जाएगा। पूरा फंक्शन क्या हो जाएगा, जीरो, यानी पी ए जो है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, जो मेरा प्रेश लिक्विड बी है वो क्या है, प्योर फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। ठीक है, दो केस है, अगर एक्स ए वन है तो लिक्विड ए प्योर है, अगर एक्स ए जीरो है तो लिक्विड बी प्योर है। ओके, सेम रिजल्ट हम ग्राफ में यूज करेंगे। ग्राफ देखो, ग्राफ एक्स एक्सिस पे मैंने क्या लिया है, मोल फ्रैक्शन, वाई एक्सिस पे मैंने क्या लिया है, Vapour Pressure. ठीक है, अब यहाँ क्या लिया, X A equal to zero, sorry X A जो है वो वन है, एक्स बी क्या है, जीरो है। यहाँ इस एक्सिस पे क्या लिया, इस पॉइंट पे जो मेरा एक्स ए है वो जीरो है, एक्स बी वन है, यानी यहाँ मेरा बी क्या है, प्योर फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है, यहाँ मेरा ए एग्जिस्ट कर रहा है प्योर फॉर्म में। तो इनको हम मिला देंगे। इस पॉइंट को यहाँ क्या ले लिया, पी नोट ए, यहाँ क्या ले लिया, पी नोट बी। तो इस पॉइंट को मैंने पी नोट ए से मिला दिया, इस पॉइंट को पी नोट बी से मिला दिया। ठीक है, ये किसका है, पी ए का, partial vapour pressure on A. ये वाली जो लाइन है वो शो कर रही है partial pressure of B component, और जो पी नोट ए और पी नोट बी को हम मिलाएंगे ये चीज हमें शो करेगा टोटल। टोटल प्रेशर किसके इक्वल होगा, P P naught A plus P naught B. तो ये हमारे पास आया था, डाल्टन्स ने बताया था कि जो टोटल प्रेशर होता है वो किसके, सम अप के इक्वल होता है सभी के पार्शियल प्रेशर के। तो यहाँ हमारे पास दो ही कंपोनेंट है, तो दो कंपोनेंट्स में क्या हो जाएगा, इनके सम के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, ये था आइडल के केस में जो कर्व बनेगा। उसके बाद देखो vapour pressure versus vapour composition, दो चीजें हम डिस्कस कर रही हैं, एक तो Vapour Pressure और एक वेपर कंपोजिशन हम बात करेंगे। अगर मैं क्या कर लूँ, लेट कर लिया मैंने, let Y A and Y B are the mole fraction of component A and B.
वेपर स्टेट में जो मेरा कंपोनेंट है वेपर स्टेट में, तो मोल फ्रैक्शन वाई ए और वाई बी ले लिया, ठीक है। तो डाल्टन्स लॉ अप्लाई करेंगे, जो वाई ए है मोल फ्रैक्शन ऑफ ए है वो किसके इक्वल होगी, पी ए उसके पार्शियल प्रेशर के बाय में टोटल प्रेशर के इक्वल होगी, ठीक है। फर्स्ट इक्वेशन ये आ जाएगी। उसके बाद रेवूट्स लॉ यूज करेंगे। रेवूट्स लॉ किसके केस में, लिक्विड के केस में। अगर लिक्विड फेज में हमारा प्रेजेंट है तो एक्स ए और एक्स बी हम मोल फ्रैक्शन लेंगे। तो पी ए है जो P A is equal to X A into P naught A, ठीक है। उसके बाद देखो टोटल अगर मैं निकालूं, टोटल प्रेशर किसके इक्वल हो जाएगा, P naught A X A plus P naught B X B, ये टोटल के इक्वल आ जाएगा। तो अगर ये वैल्यूज मैं पुट कर दूं किसके अंदर, वाई ए के अंदर, यानी पी ए किसके इक्वल आया, P A is equal to X A P naught A के, ठीक है। और पी टोटल किसके इक्वल आएगा, यानी जो पी ए है प्लस करेंगे पी बी, ठीक है। पी बी की क्या होगी, X B P naught B, इन दोनों को क्या करेंगे, वैल्यूज पुट करेंगे एक्स सॉरी वाई ए में, तो क्या आएगा X A into P naught A divided by X naught A Y A plus P naught B Y B X B. ये मेरे पास क्या आ गई, सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। अब सेम क्या करेंगे, जो एक्स ए है, एक रिजल्ट हम यूज करते थे X A plus X B equal to one, तो इसमें से एक्स ए की वैल्यू मैं निकाल लूँ तो X A is equal to one minus X B, ठीक है। ये वैल्यू मैं पुट कर दूंगी एक्स ए की जगह, यहाँ मैंने ये पुट किया। उसके बाद क्या करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, ठीक है। फिर हमारा जो कॉमन आएगा उसको हम बाहर निकाल लेंगे, कॉमन एक्स ए आ गया, प्लस में क्या है पी नॉट ए, ये हमारे पास थर्ड इक्वेशन आ गई। ओके, जो मोल फ्रैक्शन है X A of component A of solution is not equal to mole fraction of Y B, यानी जो मेरा एक्स ए है वो तो मोल फ्रैक्शन है किसके केस में, लिक्विड के केस में है, और वाई जो ए है वो किसके केस में है, वेपर फेज में प्रेजेंट है तो इक्वल है। ओके, अब हम ग्राफ बनाएंगे। ग्राफ क्या है, दोनों के केस में, liquid as well as vapour के केस में, अगर दोनों के केस में हमें ग्राफ बनाना है तो vapour pressure, vapour pressure curve, ये मोल फ्रैक्शन मैंने शो की X A equal to one, X A equal to zero, ठीक है। यहाँ मैंने लिया P naught A P naught B, same चीज़ वही करेंगे, इन दोनों को मिलाएंगे। जो नीचे वाला पोर्शन है ये वेपर को शो करेगा और जो ये अपवर्ड वाला है ये लिक्विड फेज को शो करेगा, ठीक है।
Straight line is for liquid phase, this line is called liquid composition curve. और जो दूसरी जो कर्व वाली है उसको हम बोलेंगे वेपर कंपोजिशन कर्व। ओके, उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है activity of a component in a ideal solution. Activity के बारे में हम डिस्कस करेंगे। एक्टिविटी का क्या मतलब होता है? एक्टिविटी जो है ए से, स्मॉल ए से हम शो करते हैं इसको, ठीक है। अगर मैं एक्टिविटी ए की बात करूँ तो activity of A component A A हो जाएगा, बी की करूँ तो ए बी हो जाएगा, ठीक है। ये क्या होती है? Effective concentration of the component in the solution, यानी कोई सॉल्यूशन है मेरे पास, उसमें मैंने ए प्लस बी किया तो जो ए की कंसंट्रेशन है, इफेक्टिव जो कंसंट्रेशन है किसी भी सॉल्यूशन के अंदर ए की, वो होती है एक्टिविटी। या फिर क्या कह सकते हैं, ए प्लस बी है तो बी की अगर मुझे क्या करनी है, इफेक्टिव कंसंट्रेशन फाइंड आउट करनी है कि सॉल्यूशन के अंदर कितनी है, तो वो क्या होगी, उसकी एक्टिविटी होगी बी की। ओके, कंसीडर कर लिया एक आइडल सॉल्यूशन है, बाइनरी सॉल्यूशन, यानी बाइनरी मतलब ए प्लस बी, यानी दो हैं कंपोनेंट्स ए और बी, उनकी मोल फ्रैक्शन मैंने ले ली एक्स ए और एक्स बी, ठीक है, और उनकी जो एक्टिविटी है वो ए ए है, ए बी है। ओके, अब रेवूट्स लॉ अगर मैं लगाऊं, रेवूट्स लॉ लगाएंगे तो रेवूट्स लॉ के अकॉर्डिंग पी ए जो होता है वो किसके इक्वल होता है, X A P naught A के, ठीक है। इससे मैं वैल्यू निकाल लूँ एक्स ए की, तो एक्स ए किसके इक्वल होगा, पी ए बाई में पी नॉट ए, ठीक है। पार्शियल प्रेशर बाय में प्योर प्रेशर जो होगा वो आ जाएगा। ये मेरे पास फर्स्ट इक्वेशन आ गई। अगर ऑर्डिनरी टेम्परेचर जो है हमारा Vapour Pressure का वो कम है किससे, वन एटमॉस्फेयर से। कंडीशन याद रखनी है कि क्या हो जाए, अगर जो ऑर्डिनरी टेम्परेचर है Vapour Pressure का वो वन एटमॉस्फेयर से कम हो जाए तो क्या होगा, हमारा लो प्रेशर हो जाएगा। तो लो प्रेशर होगा तो फुगासिटी, हम एक फंक्शन आएगा, नया फंक्शन इंट्रोड्यूस करेंगे, ठीक है, Vapour Pressure की जगह वो क्या करेंगे, देखो जो P A by P naught A है ना, उसकी जगह हम X A sorry F A by में एफ नॉट ए यूज करेंगे, ये इक्वल होगा एक्स ए के। यानी प्रेशर की जगह हम, अगर हमारा टेम्परेचर क्या है वन एटमॉस्फेयर से कम हो जाए तो एक नया फंक्शन लेके आएंगे। नया फंक्शन क्या लेके आएंगे, फुगासिटी फंक्शन लेके आएंगे जिसको हम एफ से शो करते हैं, तो प्रेशर की जगह वो आ जाएगा, प्रेशर जो है पार्शियल प्रेशर जो था उसकी जगह क्या आ जाएगा, पार्शियल फ्यूजेसिटी फंक्शन बाय में प्योर स्टेट में जो हमारा फ्यूजेसिटी फंक्शन है एफ नॉट ए किसके इक्वल हो जाएगा, एक्स ए के इक्वल। ठीक है, जो मैं ये एक्स ए बाय में एक्स नॉट ए है ये किसके इक्वल होता है, ए ए के, एक्टिविटी के इक्वल होता है। ये किसके इक्वल है, एक्टिविटी के इक्वल है। सेम अगर मैं कर्व बनाऊं एक्टिविटी के केस में, यहाँ मोल फ्रैक्शन, यहाँ क्या होगा, Vapour Pressure की जगह क्या आ गया, एक्टिविटी आ गई। यहाँ activity X sorry A A equal to one, A B equal to one. यहाँ क्या है, एक्स ए वन है, यहाँ एक्स ए ज़ीरो है, तो इनको इसको यहाँ पे, इसको यहाँ पे हम मैच कर देंगे। ठीक है, ये हमारे दो कर्व बन जाएंगे। तो एक्स ए जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा, ए ए के, एक्स बी जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा, बी बी के, फ्रॉम फर्स्ट एंड जो ऊपर वाली जो इक्वेशन थी उनसे। अब नया डेफिनेशन आता है, नई डेफिनेशन क्या है, आइडल सॉल्यूशन अगर वो होगा जो क्या करेगा, उसकी जो एक्टिविटी है किसी भी कंपोनेंट की किसके इक्वल होगी, उसके मोल फ्रैक्शन के इक्वल होगी। यानी activity of A is equal to activity sorry mole fraction of A, activity of B is equal to mole fraction of B. तो ये एक नई डेफिनेशन है। आइडल सॉल्यूशन कौन से होंगे, जो क्या होगा, एक्टिविटी है वो किसके इक्वल होगी, मोल फ्रैक्शन के इक्वल होगी। सो गाइज नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे नॉन आइडल सॉल्यूशन के लिए curve. For next video stay tune on the channel. Thanks for watching this video on Creative Study Ak. Thanks a lot.